Hello good morning dear my friends. आज हम लेके आए हैं आपके लिए ये लेक्चर जिसमें आपको कौन से कौन से ऑब्जेक्टिव की बुक यूज़ करनी चाहिए प्रीलिम के लिए, specially for the UPSC and also be the state public service commission. Okay, this exams. So आप इन दो एग्ज़ाम के, अगर आप स्टेट पब्लिक सर्विस सर्विस की कोई भी एग्ज़ाम दे रहे हैं या यूपीएससी दे रहे हैं तो आप ये ऑब्जेक्टिव बुक बहुत ही कम कीमत पे ख़रीद सकते हैं और बहुत ही अच्छा रिजल्ट आप पा सकते हैं। इनमें से कुछ बुक आप जानते होंगे या कुछ आपके पास होंगे तो बहुत ही अच्छी बात है, अगर नहीं है तो आप ये ख़रीद लीजिए। प्रीलिम के वक्त ये बहुत ही काम आते हैं, बहुत ईजीली या बहुत ईजी तरीके से समझाया गया और इसका एक्सप्लेनेशन बहुत ही बेस्ट है। सो, मेरे पास ये छः बुक्स हैं, इन छः बुक्स में आपको पूरा कंटेंट दिखा दूँगा और उनके कुछ पेजेस भी दिखा दूँगा जो कि एक्सप्लेन कैसे के, मतलब एक्सप्लेन कैसा हुआ है वहाँ पे और उन्होंने एक्सप्लेनेशन किस कदर दिया है। ठीक है, चलिए देखेंगे। फर्स्ट हम देखते हैं फंडामेंटल इकोनॉमी। सो ये फर्स्ट पेज है उसका, आ, यही है। ये रमेश सिंह ने लिखी हुई बुक है और ये मैकग्रोवर हिल्स ने पब्लिकेशन की है। रमेश सिंह ने ये बुक ली है, उनकी बुक्स भी है, आप सबको पता होगा इकोनॉमिक्स की। ओके, सो कंटेंट कुछ इस कदर होगा। इंडियन इकोनॉमिक थ्योरेटिकल डायमेंशन पे उन्होंने बारह टेस्ट बनाए जो कि पच्चीस पच्चीस मार्क के होंगे और फंडामेंटल इकोनॉमिक्स इस पे भी बारह टेस्ट है जो कि पच्चीस पच्चीस मार्क के होंगे और कुछ इस कदर सारे क्वेश्चन रहेंगे और उन्होंने इसका, उसका एक्सप्लेनेशन साथ में ना देते हुए उन्होंने दूसरे पन्ने पे दिया है कुछ इस कदर। ये एक्सप्लेनेशन है और ये यहाँ देखिए ये आंसर है सारे कीज आपके आंसर की और ये एक्सप्लेनेशन। ओके, और ये बुक, ये बुक आपको तीन सौ रुपये तक मिल जाएगी और इसमें लगभग चार सौ पेजेस है। इंडियन पॉलिटी विनय जी बी ने लिखा है, मैकग्रॉ हिल्स पब्लिकेशन। यह है कंटेंट टेबल। यहाँ आपको सारे एक्ट और गवर्नमेंट के इंडिपेंडेंस से पहले हुए सारे एक्ट के पूरे एक्सप्लेनेशन मिलेंगे और एक्सप्लेनेशन क्वेश्चन के बाद ही मिलेगा। जैसे क्वेश्चन होगा उसका की होगा और बाद में एक्सप्लेनेशन दिया गया है। सो कॉन्स्टिट्यूशन बनाने मतलब मेकिंग ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन के सारे working committees all of this, कुछ इस कदर प्रियम्बल के ऊपर कुछ क्वेश्चन, सिटीजन फंडामेंटल्स। ये देखिए रेगुलेटिंग एक्ट 1773। सो इसका एक्सप्लेनेशन भी है, ये क्वेश्चन है और क्वेश्चन के नीचे की है और उसके बाद एक्सप्लेनेशन है। पहले वो, वो जस्टिफिकेशन देते हैं, उसके बाद में लर्निंग बताते हैं कि उससे और कौन से कौन से क्वेश्चन बन सकते हैं। बहुत ही अच्छा, अच्छे तरीके से उन्होंने एक्सप्लेन किया है। देखिए कुछ इस कदर।
फिर सेकंड क्वेश्चन उसकी भी की, थर्ड क्वेश्चन उसकी की और उसका पूरा एक्सप्लेनेशन। ये attorney general, non constitutional body, constitutional body, ये सब कुछ यहाँ कवर किए गए हैं। स्टेट्स का information commission, CVC, high court, supreme courts, local local governments, okay, ये कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडीज़, सारे कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी वगैरह सब कुछ कवर किए गए हैं। लास्ट ईयर क्वेश्चन पूछ क्वेश्चन लास्ट ईयर के सारे क्वेश्चन भी यहाँ पे क्वेश्चन पेपर भी अवेलेबल है, जो भी क्वेश्चन पूछे गए। साइंस एंड टेक्नोलॉजी में आप कौन सा क्वेश्चन बैंक यूज़ करेंगे, मैकग्रोवर का ही क्वेश्चन बैंक है, इसका भी आपको कंटेंट दिखा देंगे। ये भी बिजी विनायक है लिखने वाले। सो जनरल साइंस, ये फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी, कुछ कंटेंट आपको समझ में तो नहीं आएगा कि ये मतलब मुझे ये नहीं कहना है कि आपको फिजिक्स नहीं समझ में आया, बॉटनिकल नहीं समझ में आया। यहाँ पे प्रॉपरली सब पार्ट नहीं किए गए हैं, सीधा सीधा जैसे हमें बुक्स मिलती है फिजिक्स केमिस्ट्री के, कुछ उसी कदर यहाँ बताया गया है, ठीक है। ये सारे आप देख सकते हैं, रोबोटिक है, न्यूक्लियर है, स्पेस है, मटेरियल टेक्नोलॉजी मिसलिनियस, डिफेंस है, biotechnology, act, agriculture, environment, intellectuals, schemes है, बहुत कुछ। और लास्ट ईयर के क्वेश्चन पेपर भी है। सो एक्सप्लेनेशन कुछ इस कदर रहेगा, मैं थोड़ा आपको जूम करके दिखा दूंगा। देखिए, internet domain name and systems, उसका आंसर तो आप सबको पता ही होगा, नहीं पता हो तो वहाँ देख लीजिए, ठीक है। कुछ इस कदर क्वेश्चन पूछे जाते हैं और कुछ इस कदर एक्सप्लेनेशन दिया गया है टोटली, ठीक है। इन्वायरमेंट के लिए आप कौन सी बुक यूज़ करेंगे, मैकग्रोवर पब्लिकेशन ही है, पर इनके राइटर यस निरंजन है। इन्होंने इस बुक को बहुत ही अच्छे तरीके से डेवलप किया है। आपको इसका कंटेंट दिखा दूंगा मैं कि बहुत ही बढ़िया बुक, ऐसी बुक आपने आज तक नहीं देखी होंगी और ना ही ऐसा आपको ऑब्जेक्टिव बुक कोई मिलेगा। कंटेंट कुछ इसी कदर बहुत ही सिंपल तरीके से उन्होंने किया है। पर ये देखिए सारे क्वेश्चन और उसका एक्सप्लेनेशन बहुत ही आसान तरीके से बताया गया है। आप जब ये बुक खरीदेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि बहुत ही ईजी तरीके से, बहुत ही अच्छे तरीके से समझाया गया। ये बुक आपको डेढ़ सौ रुपये में मिल जाएगी अमेज़ोन पे और फ्लिपकार्ट पे भी, बहुत सस्ती है, आप खरीद सकते हैं। इसमें तीन सौ पेजेस है। हिस्ट्री, ये भी डेढ़ सौ रुपये की बुक है, बीजी विनायक। इसमें प्री हिस्ट्री से लेकर इसमें history, only history question bank आएंगे, तो हिस्ट्री टोटली लिया जाए गया है इसमें। जैसे कि मैं बताना चाहूँगा कि हिस्ट्री बोले तो स्टार्टिंग से हिस्ट्री तो एंड तक देख सकते हैं आप, एंशिएंट इंडिया हिस्ट्री, फिर मेडिवल हिस्ट्री और मॉडर्न हिस्ट्री बाद में, social reforms, movements part, national movements, इन सब का यहाँ पे है, कुछ इस तरह से है, एक्सप्लेनेशन दिया गया है।
प्री हिस्ट्री के बारे में, मेसोलिथिक एज, ऐसे क्वेश्चन हमें पूछे जाते हैं। तो ये रहा पूरा एक्सप्लेनेशन। ऑब्जेक्टिव जियोग्राफी हमारा बहुत ही इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट होता है और बहुत ही टेक्निकल भी होता है। ज़्यादातर स्टूडेंट इससे घबरा जाते हैं कि इसमें बहुत सारे डायग्राम होते हैं, बहुत कुछ लिखना होता है, बहुत कुछ अंडरस्टैंड करना पड़ता है। होता बहुत ईजी है, हमारे सराउंडिंग पूरा इन्वायरमेंट ही होता है, पर अंडरस्टैंड थोड़ा सा करने में तकलीफ जाती है, जो कि हमारी लैंग्वेज से थोड़ा डिफरेंट लैंग्वेज रहती है। ठीक है, खुल्लर साहब की बुक है ये। पहले सोलर सिस्टम से शुरू होता है, फिजिकल ज्योग्राफी, वर्ल्ड ज्योग्राफी और इंडियन ज्योग्राफी, ऐसे तीन पार्ट में इसे डिवाइड किया गया है। जियोग्राफी ऑफ इंडिया देखिए, ऐसे जो सब सब पार्ट है उसके, या सब पार्ट इसलिए किए गए हैं कि ये सारे अलग-अलग इसमें दिखाए गए आपको। आपको बहुत ईजीली ये सारे पार्ट आपको यहाँ मिल जाएंगे। कुछ इस कदर क्वेश्चन पूछे गए हैं, मतलब दिए गए इसमें। देखिए, which one of the following the state does not touch the Indo Nepal borders. So Uttarakhand नहीं करता है, क्या करता है आप देख लीजिए। ठीक है, थैंक यू फ्रेंड्स. सारे बुक्स मैंने आपको छः से छः बुक आपको मैंने बता दिए हैं। इस छः बुक में से आप कोई भी बुक खरीद सकते हैं, सारे आपको फ्लिपकार्ट और अमेज़ॉन पे मिल जाएंगे। ज़्यादातर, ज़्यादा से ज़्यादा बुक की कीमत साढ़े तीन सौ रुपये, मतलब चार सौ रुपये ज़्यादा और कम से कम डेढ़ सौ रुपये तक आपको बुक मिल जाएंगे। अगर आप एक साथ ही ये सारी बुक ले सक लेना चाहते हैं तो आपको बहुत कम कीमत में ये सारे बुक मिल जाएंगे। आपको ऑफ़र लगेंगे फिर ऐसे आइटम लेंगे तो फ्लिपकार्ट पे, अमेज़ॉन पे नहीं। ठीक है, पॉलिटी की बुक चार सौ रुपये तक आ जाएगी आपको। क्वेश्चन बैंक सबसे महंगा है और इसमें लगभग सात सौ पेजेस है। ठीक है, इन्वायरमेंट की डेढ़ सौ रुपये, हिस्ट्री के दो सौ या डेढ़ सौ रुपये में है, साइंस एंड टेक्नोलॉजी ढाई सौ रुपये, इंडियन इकोनॉमी की आपको ऑब्जेक्टिव बुक मिल जाएगी साढ़े तीन सौ रुपये तक, और वर्ल्ड ज्योग्राफी और इंडियन ज्योग्राफी की बुक मिल जाएगी आपको दो सौ पचास रुपये तक। ठीक है, थैंक यू फ्रेंड्स. सब्सक्राइब कर लीजिए। आपको और कुछ जानकारी चाहिए तो आप तो आप कमेंट कर सकते हैं हमें।